Find using distributivity distributivity seven by five into minus three by twelve plus seven by five into five by twelve. तो डिस्ट्रीब्यूटिव का रूल यूज़ करके हम कैसे ये कैलकुलेट कर सकते हैं? तो सी अगर हम देखेंगे तो दोनों टर्म में क्या लिखा हुआ है? सेवन बाय फाइव लिखा हुआ है। ठीक है डिस्ट्रीब्यूटिव के अकॉर्डिंग क्या होता है? अगर हमारे पास में लिखा होता है a into B plus A into C ये किसके इक्वल हो जाता है? ये इक्वल होता है A into B plus C के इक्वल लिखा होता है। तो अगर यहाँ देखो तो मैं ए की जगह पे क्या है? सेवन बाय फाइव है। बी की जगह पे क्या है? माइनस थ्री बाय ट्वेल्व और सी की जगह पे फाइव बाय ट्वेल्व। तो अगेन जो हमें कैलकुलेट करना है वो क्या है? वो है seven by five into minus three by twelve plus seven by five into five by twelve. तो ये A into B plus A into C है। यहाँ से ए कॉमन लेता हूँ मैं तो सेवन बाय फाइव कॉमन आ गया इंटू ये क्या जाएगा बी प्लस सी। बी क्या है? Minus three by twelve plus C क्या है? फाइव बाई ट्वेल्व। तो वैल्यू क्या जाएगी? It is equal to seven by five into minus three by twelve plus five by twelve क्या जाएगा? It is equal to five minus three by twelve तो जाएगा two by twelve. Now two by twelve को हम क्या लिख सकते हैं? वन बाई सिक्स। तो seven by five into one by six की वैल्यू क्या जाएगी? सेवन बाई थर्टी के इक्वल। तो it is equal to seven by thirty. तो जो वैल्यू आई हमारी it is equal to seven by thirty. So this is the answer for this question. 7 by 30 is the final answer.